में दोजार एक्षिस में फ्लैट लिया था रिगाल यह आटा बर में तो उसके बाद मैं इसको ऑल्री है पेली है नॉर्मल से जानते थे हैं इतने ही जानता था रहे हैं कि अभी प्रण особенно से ल्हुझा फ्लैट बर्यूर ले जांता हो था रहा था तो मैंने से एक लिए आप न मैंने एक रूम अपने लिए लिए रखा था कि इसमें मैं का था आपको कोई प्रॉलम तो नहीं है उनको कोई अब्जेक्शन नहीं ती चीज से तो मैं कभी फ्रेंड के साथ बर्डे वगर आया सेलिबेट करना या कोई मेरा फ्रेंड बात जा गया तो वहां पर मैं आया जाय वह सबका ऐसे ही था पहले तो मुझे नहीं पता था उनकी फैमिली वैगराउंड के बारे में बजब उनकी मदर ने नीचे ही फ्लैट पर लिया रैट तो मुझे बता चला कि आपको क्या कहा था कि ये शादी शुदा हैं आपको उन्होंने पता है कि वह सिंगल हैं नहीं न मैं पीछे अटने लग गया तो ये मिझे ब्लैक मेलिंग करना मेरे को पर स्टार्ट कर दिया पहले तो इन्होंने खोदी एक नंबर के थ्रू मेरे को बताया कि बताया कि ये मेरे हजबन का नंबर है उनको हमारे बारे में पता चल गया है वो तुम्हें जान से मार देंगे करते हैं उसकी बकायता में पर रिकॉर्डिंग है जिसमें वो प्रूफ हैं सारे की जिसमें कहरे कि मेरे हस्बन तुझे जान से मार देंगे तु यहां से चला जा यह सब छोड़ते हैं यह मतलब करते थे वो प्लिस कंप्लेंट की तो पहले तो मैंने यह चीज घबरा गया कि यह चीज घर पर बतायरी कि मैं असे स्केम में फस गया हूं तो लास्ट में जब मेरा मत्ते की नहीं हुआ तो मैंने बड़े भाइ से शेर करी तो उन्होंने थोड़ा सा जो एक्शन वगरा लिया पर उस से पहले से जब मैंने इन्से आना जाना से बंद कर दिया नहोंने मेरे को ब्लैक मेलिंग करना स्थूर कर दिया अलग अलग अलिगेशन लगाने लग जाते थे लास टाइम इन्हों ने मुझे का कि दो लाग रपे देखे मैं तुम्हारा फ्लैट खाली कर दूंगी और किया भी इन्हों ने दो लाग रपे लिए मुझसे कैश और उसके बाद अन्हों ने फ्लैट खाली कर दिया फ्लैट खाली करने के पाद सर्म उसमें की जोते हैं तो मेरे को दो दी गई एक मैंने पूछी सका है तो मैंने लिए तो मैंने वह बहू कुंहाइं को दि भी सबोने बना के विए तो जब ओब शब्ट ओरा के आई में तो इन्होंने दुबारा में फोटोस भेजी फ्लैट की जिसमें जो गौरफ शर्मा ने अपना समान बगारा पड़े बगारा सब कुछ लगाये थे कर्टन बगारा वो सब तोड़ फोड रखे थे बगायदा में पर प्रूफ है स्क्रीन शॉट्स हैं जिसमें उसने कहा था कि अगर यहां पर मिलने नहीं आएगा यहां पर तो तेरे फ्लैट पर मैं आग लगा दूगी और मैं सारा मतगी तोड़ दूगी तो मैं घबरा के जब मैं उसके पास उनके मतगी ससाइटी के अंदर एंटर हुआ तो जैसी में सीडियों के पास गया इनकी पूरी फैमली जो नीचे रहती है जिनकी जो भांजी है इनकी दो और एक मम्मा और भांजी का एक बॉइफ्रेंड है तो वो उन लोगों ने मेरे पर हमला कर दिया जब मेरे पर हमला हुआ तो इन्होंने 112 पर फोन कर दिया हमला करते वे जब मैं बीच पचाव के लिए जैसे में सीटियों के बात जा रहा था मैं अपनी गाड़ी की तरफ भागने लगा तो अब हम दोनों गिर गए हम दोनों गिर गए तो उनके थोड़ा सा यहां पर ब्लडिंग निकलने लगी तो जी चोड लगी उन्होंने 112 नंबर पर फोन करके स्नैचिंग का और यह सब का दुबारा केस दलवा पर जुसमें मैंने सारा कुछ उनको प्रूस वालों को सारा प्रूफ दिया कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है और यह सब मतले कि यह वह है बट फिर उसको उसका उस कंप्लेंट को वापस लेने के लिए भी उन्होंने मैंसे पैसे लिए 50,000 पर मैंने उनको कॉंप्रमाइस के जब गौरफ शर्म अपना चाबभी वेकरा लेकर दुबारा फ्लैट खोलने के लिए तो उन्हों देखा की चेंज है तो इन्होंने फिर दुबार 112 पर फोन करके कंप्लेंट करा दी कि मेरे घर में जी चोरी हो गी है और मेरे गहने और 500,000 रुपे कुछ जो है कि सब चोरी ह हो गये हैं कि अग्यादबन देने सर जबकि वो चाब भी लगी नहीं थी उन्होंने अल्रेडी समान रातो रात अपना मत्यकी फ्लैट के अंदर गुसा लिया था अठारा तारिक के मैं और 28 मत्यकी जो जिनको मैंने गौरफ शर्मों का दिया थो चुटियों पर गये थे उन नहीं हुए कुछ नहीं हुआ बलकि मेरेको बुलायाँ गा कि हाँ यह वह क्यों बलकि मैं तो फ्लैट पे गया भी नहीं था यह विम आप बन्दा ऑसे घुश चे दुबारा ऐसे दूबरा कभिजा कर लिया और अभी उनका ही कपजा है तो वह अंजी मैं इसे पैसों की दि तो बंदक कब बना के सीडियों पर बंदक ये सर लास्ट क्या तारिक थी 29 सेप्टमबर की बात है 29 सेप्टमबर को सर अर्ली मॉनिंग जब ये उससे अगस्त अगस्त में सर पिछले महिने 30 सेखाथ को लिए उनसे पहले सके ओदाने कें मिड़ेको फटून और ने को उससे नहीं कि को शिचव लगा दो ऌने लगBoy अन दो इस सार पुलिस सर और मैं डरा हुगै जब मैं करने जा रहा था तो उससे पहले वो मेरी और आ mentioned कर देती दी … कोई ना कोई मेरे पर relation लगा देती थी, तो मैं तो society के आज पास भी नहीं जा सकता, अगर मैं अभी भी जाके society के पास खड़ा भी हो जाओ ना, तो मेरे पर कोई ना कोई relation लग जाएंगे, जिसमें कि सारे उसी की तरफ हैं, पुलिस वाले भी सब कुछ मतलगी मेरी कहीं सुन और इननों ने जब मेरा अपारण किया है, इनको गुर्जीर कोई जाता है, आपका उस घर उस फ्लैट से कितने दूर है, मेरा घर वहाँ से तकरीबन 15 मिनट्स का रास्ता होगा, 2.5 किलो मेंटर करीब होगा, घर, बल्टाना से मतलगी डुकोली में, डुकोली में केरिय के बैक साइड, बिगली अटावर, तो सर वहाँ पे जब इनको ने देख लिया कि हाँ, कि यह नहीं मान रहा है, इन्होंने मेरे को धंकी दी, मेरे पापा के नंबर पर फोन करके धंकिया दी, तब तक सारी बात हम लो और उसके बाद मैंने दो व्यक्ति देखे, जो खाकी वर्दी में थे, उनकी साइड बे PSP कुछ लिखा हुआ था, बट पता नहीं वो फेक्टे की रियल थे, यह मुझे नहीं पता, पुलिस वाले थे, और एक सूरशर्मा नाम व्यक्तिक था, जिनके साथ आज की डेट में गुर्जीत को involved है, जो as a friend या boyfriend type में है, और इनका जो husband है, वो सुर्मुक सिंग है, वो अल्रेडी मतेगी illegal scams वगरा करते हैं, तो वो डर सर डर बैठ गया हो सारा, कि मैं मतेगी, यह तो गाड़ी में किन्नप कर लिया, वो हाँ, उन्होंने मुझे उठाया, उन्होंने मेरा पिछे से मुँ पकड़ा, उसके बाद सर मुझे कुछ भी याद नहीं है, मेरे साथ क्या हुआ नहीं हुआ, जब मेरे को होश आया, जब मैं होश आया, तो मेरे भाई और पुलिस वाले कुछ सामने खड़े थे, तब मेरी दीरे-दीरे, थोड़ा सा मुझे पता चला, कि मुझे अड्रस प्रॉपर नहीं पता, तो पहीं बता कि दीरे मी कासे हुआ नहीं है, जब मैं रिकवर हुआ तो में थोड़ा-थोड़ा होश हुआ तो मैं अपने ब्रणा जाना है क्लियर कर दी ति कि मैंने को सब्सक्राइब तो पका ही कोई ना कोई बारदात हो सकती थी मेरे साथ तो इन्होंने मेरे को उपर फ्लैट पे भी घर के अंदर भी इसलिए नहीं गुसाया क्योंकि घर के आगे मैंने कैमरे लगवाए हुए थे तो अगर फ्लैट के दर में को ले के जाते तो कैमरे के अंदर खुद भी आ जाते इसलिए पारो था जो और अज सेर canvas और में भांख अजया पास आसपास फ्लैटकिन सेर में कहीं सुनवाई वेगर अपने अपने बचाव पक्ष में इन्हों ने क्या किया सर 29 को मेरा किनाइप किया और 30 31 को जाके इन्होंने अल्रेडी सेसपी ऑफिस में जाके मेरे ही किलाव उلटा कंप्लेंट दे दी कि ये सब ऐसे है ये सब जूटा और उनके पास इस चीज का कोई भी प्रूफ नहीं है, मुझे नहीं पता उसके बाद से भी कोई फोन आया है? सर उसके बाद अब मेरे पास फोन आने बंद हो गए हैं पर थोड़े टाइम पहले वो डीपी लगा लेते थे डीपी में वो मैसेज लिग देते थे कि मनमोज मेरे को बैठ के कॉंप्रमाइस कर ले मैं इस सब खतम करके यहां से जाना चाती हूं या जो भी है मैं को दुबारा इस चीज में फिर दुबारा इंवल्ब करना चाहते हैं ताकि मैं उनको पैसे दे के फिर दुबारा इंसे अपनी जो अप्लिकेशन है वो मैंने आपको बताया कि ऐसे से दिये दिया है साब के पास है तो देखते हैं अब कर बियान दर्जी सर अभी तो अभी तो स्टेटमे हैं तो इनका यह सर अभी तक तो अगर मोटा मोटा लूँ तो कई लाखों में ले चुके हैं और जिसमें गूगल जो अकाउंट की स्टेटमेंट है जो है वो दो हजार पांच जार पे की तो चलो गिनती नहीं है पर जो मैंसे फ्लैट खाली करने के लिए दो लाग रपे औ अभी उस फ्लैट के कंडिशन क्या किसके पास है इस टाइम पे फ्लैट सर एक तो उस पे जो गौरफ शर्मा है उनको स्टेवी मिल रखी है कोट से बट जो उनका कबजा है वो कबजा उस लेडी कही है अभी भी सर वो लेडी कही है अगर हम आज या पुलिस वालों को भी ल यह कहां तक जा सकते हैं इस तीज का मुझे कोई आइडिया नहीं है अगर यह उस रात मेरा भाई मुझे कबर नहीं करता तो सर पता नहीं मेरे साथ क्या होता लास टाइम यह मेंसे कॉंपरमाइज करने के लिए जिसमें इनोंने पांस लाग की डिमांड और या तो फ्लैट अनके नाम कराने की मांग करी थी जिसके हमारे पर वकायता रिकोर्डिंग्स वगरा है